आज कंडी सेना के रास्ती उपाद्यक्ष ठाकुर योगेंद्री सिंग राणा के नेतित में सेकडो कंडी सेना हनमान मूर्टी तिराये पर इखटे हुए इस अकसर पर कंडी सेना यूबर शक्ति के प्रदेश अध्यक्ष अर्षवर्धन सिंग का जोड़दार स्वागत किया गया रास्ती उपाद्यक्ष ठाकुर योगेंद्री सिंग राणा ने कहा कि कंडी सेना हिंदुत को एकजूट करने का काम कर रही है हिंदुत को मजबूत करने का काम कर रही है कंडी सेना के रास्ती अध्यक्ष सुरचपाल सिंग अम्मू के नेतित में कंडी सेना भारत सहीत कनाडा, इंगलेंड, ब्रेटेंड, युनाइटेट स्टेट अमेरिका आदि देशों में हिंदुत को संगठन मजबूत कर रही है इस अपसर पर करनी सेना रास्टी उपाध्यक्ष ठाकुर योगेदर सिंग राणा के साथ प्रदेश महामंत्री संगठन अवनीश चोहान वरि जिला उपाध्यक्ष ठाकुर चेतन्य सिंग राणा, मंडल अध्यक्ष युवशक्ति ठाकुर अभिशेथ सिंग खटेरिया, प्रदेश मंत्री युवशक्ति ठाकुर अभिरीत प्रताप सिंग, महानगर उपाध्यक्ष योगेश रागव, मंडल उपाध्यक्ष ठाकुर जिल्लग मंत्री इपव और महमंत्री मंत्री झाल कमार अर्जुन सेग्ष मुखे रूप से उपस्थ रहे आज यह करनी सेना का जो युवा शक्ती है उसका युवा सम्मिलन था और युवा सम्मिलन के अंतरगत आज उत्तर प्रदेश के युवा शक्ती के प्रदेश अध्यक्ष ठाकुर हर्जबर्दन सिंग का आगवन मुरादवाद की सरजमी पर हुआ और सभी करकरताओं ने मिलकर उनका स्वागत किया जिसमें मुख्य रूप से युवा शक्ती के जलाध्यक्ष ठाकुर आमिज सिंग कठे रिया और मैन बोडी के जलाध्यक्ष है ठाकुर मुकेश सिंग और मंजल अध्यक्ष युवा शक्ती अभिशेख सिंग कठे रिया और उनके साथ में प्रदेश मंत्री ठाकुर अविरिक प्रताप सिंग सहित चेटने सिंग राना और बहुत सारे कार्यकरताओं ने बड़ा भव्य रूप से उनका स्वागत किया और उसके बाद में स्वागत के बाद में टांडा रामपुर में एक कार्यकरम था बहां के रितेश परदर्शन इस कार्यक्रम में युवाशक्ति का रहा तो मैं सभी कर्णी सेनिकों को बहुत-बहुत बदाई देना चाहता हूं बहुत-बहुत सादुवाद धेर सारी सुपक्रमा है जैसे रहा हूं